असलाम अलेकूम एवरीवन कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ के बिल्कुल ठीक होंगे आप सब मैं भी ठीक हूँ आप सब की दुआउं की वज़े से वेल्कम बेट तू अरीज की दुनिया गोड मॉर्निंग नए दिन नहीं उमीद के साथ मैं करने लगी हूँ अपना व्लाग शुरू और यहां पर मैं दिखा रही हूँ आपको यहां पर मेरा कहवा बन रहा है जो डेली रूटिं में आच कल में बहुत ही जदा अच्छा लग रहा है इस वज़े से मैं डेली रूटिं में यही यूज कर रहे हूँ और मैं आपको भी व्लाग में दिखा रही हूँ अगर आप मैसे भी किसी का गला खराब हो तो ये बहुत ही ज़ादा फाइदे मंद है कावा मैंने बहुत ही ज़ादा पिया है और मुझे पता है कि बहुत ही ज़ादा ये असर करता है गले पे आप भी जरूर ट्राय कीजिएगा अगर आपको पसंद लगे तो अगर आप सबको मेरा बलोग अच्छा लग रहा है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें श Hayr करें और सब्सक्राइब करें आप मेरे चैनल को लाइक करते हैं और शेयर करते हैं मुझे बहुत ही ज्यादा हुशी होती है आप मुझे डेली कमेंट्स करते हैं थैंक यू सो मच जो भी मेरे चैनल पर न्यू आएं उन सब को मैं वेलकम करती हूँ अपने चैनल पर खुशाम दीद तो जी मेरा कावा बन चुका है अब मैं जहां पर बना रही हूं इस करमबल एग जो मुझे खाने में बहुत ही ज़ादा अच्छा लगता है मैंने सोचा आपके साथ भी ये व्लॉग में शेयर कर दूँ कभी-कभी मेरा दिल चाहता है तो मैं सकरमबल एग भी खा लेती हूं एक्स को मैंने एक टेबल स्पून पानी डालके और उसमें थोड़ा सा नमक डालके फैंट लिया है चूले को मैंने मीडियम पे रखा हाई पे मैंने नहीं रखा यहां पे मैंने एक पैन लिया है उसमें ओयल डाल दिया है और पैन में मैंने एक्स का मिक्स्चियर शामिल कर दिया है एक्स को मैं चमच से चलाती जाओंगी, फोल्ड करती जाओंगी अगर आप चाहें तो एक्स में पानी की जगा दूर्द भी शामिल कर सकते हैं इससे भी बहुत ही जादा अच्छे बनेंगे, फलफी बनेंगे तो जी, यहाँ पर मैं चाहे बना रही हूँ, मज़दार सी जो मैं आपको हर व्लाग में दिखाती रहती हूँ चाहे मुझे पीना बहुत ही जादा अच्छा लगता है सुबा के टाइम पर लगत सबस्सी जाद टादाई में हूँ के बना चाहे मैं भाज़ स्인हाचिक अब मैं यहां पर कर रही हूं मज़ेदार सा नाश्ता नाश्ता करने के बाद मैं आप से मिलती हूँ जो सबजी आई हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगी आपके साथ शेयर करूंगी इस व्लॉग में देखें मज़ेदार सी सबजी आई हैं जो मैं आपको दिखा रही हूं यहां पर हमने कुछ सबजी आंगाई थी जो हमारे पास खत्म हो गई थी इसलिए मैं आपको भी दिखा रही हूं और यहां पर मैं सेट करके फिर्ज में रखतूंगी इसे अब मैं सारी सबजीयों को बॉक्सिस में सेट करके रखतूंगी साथ में गोबी भी आई है टमाटर भी आई हैं हमें बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं गोबी और बेंगद अमी के बहुत ही ज़्यादा फैवरिट हैं अमी को बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगत झाल झाल सब्सक्राइब को मैंने सेट करके रख दिया है और यहां पर मैं आ गई थी बाहर थोड़ी दूप इंज्वाइ कर रही थी आज मैं अपने किचन में मज़ेदार सूप बना रही हूँ क्योंकि आज मेरी बहन का बहुत ही दिल चाह रहा था कि मैं सूप बना हूँ उसको मेरे हाथ का बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है इस वज़े से मैं उसके लिए सूप बना रही हूँ चिकन को मैंने फ्रीजर से निकाल के बाहर रख दिया है क्योंकि मैं पैकिट्स बना के रख देती हूँ चिकन के और यहाँ पे जैसे ही चिकन सही हुआ तो यहाँ पे मैं सूप बनाने की तायारी कर रही हूँ और जैसे ही पानी को बॉय ला गया था तो उसके बाद मैंने नमक और चाप की हुई लेसन अद्रक ऐसे यखनी बहुत ही ज्यादा अच्छी बनेगी यही पानी यखनी वाला में सूप में शामिल करूँगी एड़ कर दूंगी चिकन इस स्टेज पे बॉयल हो चुका है अब मैं चिकन के रेशे कर दूंगी तंगरीला की सॉसिस मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छी लगती हैं और यहां पे मेरी सॉसिस खतम हो गई थी तो मैं आपको भी दिखा रही हूं और इस में सूप में एड़ करूंगी स्रिफ सोया सॉस क्योंके चिली सॉस में बहुत ही ज्यादा खटास होती है तो थोड़ा स तर्दियों की वज़े से गले खराब हो गए हैं यहां पे इस स्टेज पे मैं यखनी में एड़ कर रही हूं सोया सॉस दो टेबले स्पून में कानफलोर के लेके यहां पे मैं मिक्स कर रही हूं पानी के साथ क्योंके सूप मुझे गाड़ा रखना है यहां पे मैं यखनी में श्रेड़ड चिकन एड़ कर रही हूं आज कल तो बहुत ही ज़ादा सूप के भी हाई रेट हो गए हैं रेस्टोरेंट वाला जो मिलता है वो तो बहुत ही ज़ादा एक्सपेंसिव हो गया है सूप मैं बाहर नहीं जा सकती तो इस वज़े से मैं घ मैं गर वालों को तो मोस्टली मेरे हाद का सूप बहुत ही ज़ादा आचा लगता है कांट फ्लोर भी शामिल कर दिया है मैंने सूप में और उसके बाद में एक की सफैदी जो है वो भी सूप में एड़ कर रही हूं आजकल सड़्डियों में तो सूप पीना बहुत ही ज़ा अब आप देखें सूप की फाइनल लुक यहां पर मैं सर्फ कर रही हूं सूप को आप देखें कितना फेंटेस्टिक सूप बना है मुझे तो बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा कि अच्छा थोड़ी से मैंने काली मिर्च भी एड़ कर दिये हैं सूप के उपर अब मैं जाओंगी अपनी बहन को यह सूप देने कर दो तो जी यह था रात का टाइम और मैं आ गई थी रात का डिनिर बनाने किच्छन में और यहां पर मैं अपने भाई की फर्माइश पर बना रही हूं तवा चिकन तो भाई ने मुझसे फर्माइश की और यहां पर मैं बना रही हूं तवा चिकन लेकिन मैं तवे पर नहीं बना रही हूं जो घर में हमारे पास रेगूलर यूज होती है और यहां पर मैं चिकन को मेरिनेट कर रही हूं सबसे पहले मैंने बाउल में एक चिकिन शामिल कर दिया और चिकन शामिल करने के बाद थोड़ा सा नमक और layers on a drug का पेस्ट शामिल कर दिया है और फिर मैंने आदे घंटे के लिए चिकन को मेरीनेट करके लगथ दिया था प्यास को मैंने काट के चॉप कर दिया है और इसके पाद मैं प्यास को ग्रेंड कर दूगी ग्राइंडर में जहां पर मैंने कड़ाई लिये और कड़ाई में मैं आइल शामिल कर दिया है और आइल शामिल करने के बाद साबित गरम मसाला मैंने एड़ कर दिया है जैसे ही गरम मसाला फिरा हुआ और उसके बाद ग्रेंड कीवी प्यास शामिल कर दी है मैं ने प्यास को मैं इतना पकाऊंगी कि पानी ड्राए हो जाए प्यास का जैसे ही प्यास फिरा हुई तो उसके बाद मैंने टेमाटर का पेस्ट चामिल कर दिया था और टमाटर का पेस्ट शामिल करने के बाद मैं अच्छी तरीके से चलाऊंगी उसके बाद चिकन एड़ कर दूँगी चिकन को मैं 15 मिनिट तक प्यास और टमाटर के साथ पकाऊंगी अच्छी तरीके से और उसके बाद मैं मसाले शामिल कर दूंगी चिकन में धनिया पाउडर, सफेज जीरा, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला और नमक चिकन में मैं आधा ग्लास पानी का शामिल करें हूँ और उसके बाद मैं चिकन को कवर करके रखतूंगी ताके चिकन अच्छी तरीके से टेंडर हो जाए इस तवा चिकन को बहुत ही ज्यादा मैंने बूना है क्योंकि इससे बहुत ही ज्यादा अच्छी खुश्पू आती है तवा चिकन की है एको की खुश्पू अर्टोडा सा मैने च्कन में पानी शामिल कर द्या है और उपर से तवा चिकन के मैंने हरा धनिया भी बल्ड़ कर दिया है और लास्ट में मैं शामिल कर रही हूँ तवा चिक क्रीम क्रीम से टेस्ट बहुत ही जादा मज़ेदार आएगा इसका मज़ेदार सी डिश बन चुकी है यहां पे अलहमदलिल्ला आप भी जरूर ट्राइ कीजीगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताईगा कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी और यहां पर मैं खा रही हूं खान तो जी यह था मेरा आज का वलाग आज की रूटीन उमीद करती हूं कि आपको जरूर पसंदाई होगी अच्छा चलती हूं दौाओं में याद रखिएगा अपना और अपने घरवालों का खयाल रखिएगा बिलते हैं अगले वलाग में आला हाफिज झाल